नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Jio न्यूज में। दोस्तों, यह वीडियो पूरा ध्यान से देखिए क्योंकि 1 जुलाई से बहुत बड़े नियम लागू होने जा रहे हैं जो आपको जान लेना बहुत ही जरूरी होगा। जी हां दोस्तों, यदि आप whatsapp यूज करते हैं तो आपके लिए बहुत बुरी खबर है। 1 जुलाई से स्मार्टफोन में नहीं चलेंगे whatsapp ऐप। जी हां दोस्तों, whatsapp ने कुछ यूजर्स के लिए बहुत बुरी खबर आ रही है। आपको बता दें कि whatsapp ने कहा है कि 31 दिसंबर 2019 के बाद से विंडोज फोन में whatsapp बंद कर दिया जाएगा और साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि 1 जुलाई 2019 से विंडो सपोर्ट के लिए whatsapp को हटा दिया जाएगा। आपको बता दें कि स्टेट अकाउंट की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में सिर्फ 0.24% लोग ही विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा कंपनी ने अपने FAQ support page पर यह जानकारी दी है कि एंड्रॉयड वर्जन 2.3.7 और उससे पहले ऑपरेटिंग सिस्टम ISO 7 और इससे पुराने ऑपरेटिंग सिस्टम पर चल रहे हैं। आईफोन पर भी 1 फरवरी 2020 के बाद से whatsapp काम नहीं करेगा। जी हां दोस्तों, यह बहुत बड़ी खबर आपको बता दें कि कंपनी ने कहा है कि मौजूदा समय में whatsapp एंड्रॉयड के 4.0.3 वर्जन के बाद के सारे ऑपरेटिंग सिस्टम पर काम कर सकता है, लेकिन आईफोन में यह ISO 8 के बाद वाले वर्जन में उपलब्ध होगा और KISO 2.5.1 के बाद OS पर, जिसमें Jio फोन और Jio फोन 2 शामिल है, उस पर चल सकता है। आपको बता दें कि इस प्लेटफॉर्म पर होने की वजह से विंडो और whatsapp भी काम करना बंद कर सकता है।
दोस्तों
आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटे बटन को जरूर से दबा दें और दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और दोस्तों वीडियो को पूरा ध्यान से देखते रहिए क्योंकि 1 जुलाई से बैंक और पैसों की लेन देन से जुड़ी यह 7 चीजें पूरी तरीके से बदल जाएगी। जी हां दोस्तों, 1 जुलाई से बैंक के कई नियम बदलने जा रहे हैं। इसका सीधा असर आपकी जेब और जिंदगी पर पूरा पड़ेगा। rbi के ऑनलाइन पैसों की लेन देन से जुड़े यह नियम बदल जा रहे हैं, जिसमें से यह 1 जुलाई को लागू होगा। रसोई Gas की कीमतें भी तय होगी और साथ ही छोटी बचत योजनाओं की नई दरें भी लागू हो जाएगी। ऐसा माना जा रहा है कि ब्याज दरें घट सकती है, ऐसे में आपका जमा पर मुनाफा घट जाएगा। आपको बता दें कि अब आपको कम मिलेगा मुनाफा। जी हां दोस्तों, केंद्र की मोदी सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए छोटी बचत योजनाओं पर ब्याज दरों में कटौती करने का फैसला कर लिया है, जिसमें से सरकार ने जुलाई से सितंबर तिमाही की छोटी बचत योजनाओं की ब्याज दरों में 0.10% की कटौती की है। इसका मतलब यह हो जाता है कि आपको 1 जुलाई से लेकर के 30 सितंबर तक कम मुनाफा मिलेगा। आपको बता दें कि सरकार स्मॉल सेविंग स्कीम मतलब छोटी बचत योजना पर हर तिमाही में ब्याज दरें जो कि इंटरेस्ट रेट जो होती है वो तय करती है। यह सरकार पर निर्भर करता है कि वह कम इसमें बदलाव करती है। स्पष्ट रूप से यह नहीं कहा जा सकता है कि सरकार हर तिमाही में यह बदलाव करे। जी हां दोस्तों, अगली बार आपको बता दें कि बदल गया पैसे की लेन देन से जुड़ी यह नियम। जी हां दोस्तों, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के बदलाव देने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक ने RTGS और NEFT charge खत्म कर दिया है। rbi ने पैसे ट्रांसफर करने का शुल्क 1 जुलाई से समाप्त करने की घोषणा कर दी है। केंद्रीय बैंक में बैंकों से कहा गया है कि वह लाभ उसी दिन से उनके ग्राहकों को दे। आपको बता दें कि RTGS की बड़ी राशियों को एक खाते से दूसरे खाते में तत्काल ट्रांसफर करने की यह सुविधा है। इसी तरीके से NEFT के जरिए 2 लाख रुपए तक का ट्रांसफर किया जा सकता है। आपको बता दें कि देश का सबसे बड़ा बैंक भारतीय स्टेट बैंक NEFT के जरिए मनी ट्रांसफर के लिए 1 रुपए से लेकर के 5 रुपए का चार्ज लेता है। वहीं बात करें कि RTGS के जरिए पैसा ट्रांसफर करने में 5 रुपए से लेकर के 10 रुपए का चार्ज लेता है। भारतीय रिजर्व बैंक ने RTGS और NEFT प्रणाली के जरिए उसके द्वारा सदस्य बैंकों पर लगाए जाने वाले विभिन्न शुल्कों की समीक्षा की है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि महंगा हो सकता है रसोई Gas सिलेंडर। जी हां दोस्तों, हर महीने की तरह 1 जुलाई से रसोई Gas सिलेंडर की कीमतें जारी होगी, जिसमें से पहले 1 जुलाई को रसोई Gas की कीमतें की बढ़ोतरी की जा रही है। आपको बता दें कि इस सेविंग अकाउंट के नियम बदल जाएंगे। जी हां दोस्तों, अकाउंट के मामले में नियमों को आसान कर दिया गया है। ऐसे में खाता धारकों को चेकबुक और अन्य सुविधाएं उपलब्ध कराई जा सकेगी। हालांकि बैंक इस सुविधा के लिए खाता धारकों को नई न्यूनतम राशि रखने के लिए नहीं कह सकते हैं। ये नए नियम 1 जुलाई से लागू हो जाएंगे। आपको बता दें कि प्राथमिक बचत बैंक जमा खाता के आशय ऐसे होते हैं कि जिसे शून्य राशि से खोला गया है, इसमें से कोई न्यूनतम राशि रखने की जरूरत नहीं होती है। इसमें से पहले नियम बचत खाते जैसे खातों को ही अतिरिक्त सुविधा मिलती है। अतः हम कह सकते हैं कि खातों में न्यूनतम राशि रखने की जो जरूरत है वह अन्य शुल्क भी आपको देना पड़ेगा। आपको बता दें कि 1 जुलाई से बदल जाएगा sbi का नया नियम, 42 करोड़ ग्राहकों का होगा इसका सीधा असर। जी हां दोस्तों, sbi की ओर से कहा गया है कि 1 जुलाई से रेपो रेट में जुड़ी होम लोन ऑफर किए जाए। मतलब यह हुआ कि अगले महीने से sbi की होम लोन की ब्याज दरें पूरी तरीके से रेपो रेट पर आधारित हो जाएगी। अगर इसे आसान भाषा में समझा जाए तो रिजर्व बैंक जब जब रेपो रेट में बदलाव करेगा उसी आधार पर sbi की होम लोन की ब्याज दरें भी तय करेगा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि 1 जुलाई से 36,000 रुपए महंगी हो जाएगी महिंद्रा कारें। जी हां दोस्तों, automobile company Mahindra and Mahindra ने अपने पैसेंजर व्हीकल की कीमतें 36,000 रुपए तक का इजाफा करने का फैसला किया है। महिंद्रा के वाहनों पर 1 जुलाई से नई कीमत लागू हो जाएगी। कंपनी के नए फैसले के बाद महिंद्रा स्कॉर्पियो, बोलेरो या फिर SUV 500 जैसी कार महंगी हो जाएगी। आपको बता दें कि महिंद्रा ने शेयर बाजार में यह सूचना दी है और उसने कहा है कि भारत में सभी यात्री वाहनों में 145 सुरक्षा मापदंड लागू होने से यह वृद्धि की जा रही है। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि मोदी सरकार के इस फैसले से 8 करोड़ PF खाताओं को लग सकता है बहुत बड़ा झटका। जी हां दोस्तों, केंद्र की मोदी सरकार PF fund ब्याज को कम करने की तैयारी कर रही है। वित्त मंत्रालय के एम्प्लॉयमेंट प्रॉवर्टी फंड ऑर्गेनाइजेशन के PF की ब्याज दरों को सालाना 8.65% से कम करने को कहा गया है। आपको बता दें कि वित्त मंत्रालय ने यह बात की चिंता की है कि PF पर अधिक रिटर्न देने पर बैंकों के लिए आकर्षण ब्याज दरें लेना संभव नहीं होगा, जिसका असर अर्थव्यवस्था पर पड़ेगा। इससे वित्तीय मंत्रालय EPFO ने पूछा था कि इसका ब्याज दरों के लिए क्या उसके पास कोई पर्याप्त मापदंड है। तो आपको बता दें कि फाइनेंशियल कंपनी IL और FS और उसकी तरीके के अन्य जोखिम भरे निवेश में कई निवेशों को इससे नुकसान पहुंच सकता है। ऐसे में क्या ईपीएफ नुकसान को बचा पाएगा और साथ ही उसके पास क्या अन्य पर्याप्त रकम होगा? आपको बता दें कि नौकरी करने वालों की सैलरी से एक हिस्सा पीएफ के तौर पर काटा जाता है। यह रकम आपके पीएफ यानी प्रोविडेंट फंड खाते में जमा होती है। यह एक प्रकार का निवेश कहलाता है। आपको बता दें कि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड यानी कि ईपीएफओ यस सैलरी पाने वाले कर्मचारियों को रिटायरमेंट के बाद आर्थिक फायदा देने वाली स्कीम है, जो कि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि ईपीएफओ द्वारा चलाई जाती है। इसकी ब्याज दरें सरकार तय करती है। मौजूदा समय में खाता धारकों को 8.65% का यह ब्याज मिल रहा है। आपको बता दें कि देश की कुल 20% वर्क फोर्स ईपीएफओ की सदस्य हैं, जो हर महीने इसकी सैलरी का कुछ हिस्सा अपने प्रोविडेंट फंड में निवेश करते हैं। ईपीएफओ अपने फंड का 85% से ज्यादा भी केंद्र और राज्यों की सिक्योरिटी और ऊंची रेटिंग वाले कॉर्पोरेट ब्रांड में निवेश करती है, जिसमें से 190 अरब डॉलर की रेट संभावित करने की ईपीएफओ की तकरीबन 8.31 करोड़ डॉलर यानी कि 5.75 अरब की मुश्किलें से जूझ रही है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि नहीं काटने पड़ेंगे बैंकों के चक्कर, जल्द किराए की दुकान पर मिलेगी सभी बैंकिंग सुविधाएं। जी हां दोस्तों, यह एक बहुत बड़ी खबर है। एटीएम से जुड़ी समस्याओं को कम करने के लिए स्पाइस मनी ने एक अल्टीमेशन ट्रांजैक्शन फ्रेमवर्क विकसित करने का सुझाव दिया है। देश में तेजी से डिजिटल टेक्नोलॉजी का विकास हो रहा है, लेकिन ग्रामीण इलाकों में अभी भी यह दूर तक एटीएम ढूंढना बहुत मुश्किल का काम है। प्रधानमंत्री जनधन योजना की वजह से गांव में खातों की संख्या तो बढ़ रही है, लेकिन एटीएम दिन प्रतिदिन घट रहा है। आपको बता दें कि स्पाइस मनी का माइक्रो एटीएम इस गैप को भरने का काम कर रहा है। स्पाइस मनी स्पाइस डिजिटल की एक बिजनेस यूनिट है, जो कि स्थानीय विक्रेताओं और किराना स्टोर को एक तरीके से बैंक ब्रांच में तब्दील कर रही है। यह आधार इनबिल्ट पेमेंट सिस्टम है, जिसके तहत अपने अंगूठे की छाप से बैंकिंग और सर्विसेज का लुत्फ इसमें उठाया जा सकता है, जैसे कि cash withdraw, cash deposit, balance inquiry, Aadhaar to Aadhaar fund transfer और मनी स्टैंड इसमें शामिल है। आपको बता दें कि स्पाइस मनी ने देश भर में करीबन 2 लाख मेंटेनेंस पॉइंट स्थापित किए, जिसमें से AESC system के जरिए कैश विड्रॉ किया जा सकता है। कंपनी हर महीने अपने नेटवर्क के हजारों मर्चेंट्स को लगातार जोड़ रही है। इस तरीके से जहां ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्येक 10 लाख लोगों पर 49 बैंक शाखाएं हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मेट्रो शहर में यह आंकड़ा 139 बैंक ब्रांचों का है। इसके अलावा ग्रामीण और अर्ध ग्रामीण बैंकों के प्रत्येक 10 लाख लोगों पर सिर्फ 110 एटीएम है, जबकि शहरों में यह आंकड़ा 305 है। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि मौसम विभाग ने जारी की है चेतावनी, जुलाई महीने में हो सकती है भारी बारिश। जी हाँ दोस्तों, आपको सावधान रहने की जरूरत है। मौसम विभाग ने अपने ताजा बुलेटिन में देश के कई राज्यों में बहुत बड़ी चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग के मुताबिक गुजरात के वलसाड में लगातार बारिश की हालात खराब होते जा रहे हैं। वहीं बात करें महाराष्ट्र में तो मानसून की बारिश अब तक आफत बनी हुई है। अगले 24 घंटों में मुंबई में सभी क्षेत्रों में लगातार 200 मिलीमीटर बारिश हुई है। मौसम विभाग की माने तो भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इसमें से सोमवार को यानी 1 जुलाई को मुंबई में मूसलाधार बारिश होने की संभावना बताई जा रही है। मौसम विभाग ने कई देशों में कुछ राज्यों में 4 जुलाई तक भारी बारिश होने का अलर्ट जारी किया है। वहीं बात करें उड़ीसा में तो मौसम विभाग ने भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। 1 जुलाई से कोंकण, गोवा और तेलंगाना में भारी बारिश की संभावना बताई जा रही है, जबकि केरल और माहे कोस्टक कर्नाटक, कोस्टक आंध्र प्रदेश में भारी बारिश की संभावना बताई जा रही है। वहीं बात करें उत्तर भारत की तो पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार और उत्तर प्रदेश में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है, जिसमें से 3 जुलाई को पश्चिम बंगाल, सिक्किम, उत्तराखंड, चंडीगढ़, पूर्वी राजस्थान, दक्षिण कर्नाटक, केरल में भारी बारिश होने की संभावना बताई जा रही है। मौसम विभाग की माने तो 4 जुलाई को कोंकण, गोवा और मध्य प्रदेश के विदर्भ के कुछ हिस्सों में भारी बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। जी हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें।